भजन सहिता अध्याय उन्निस आकाश परमिश्वर की महिमा वर्नन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्तकला को प्रगट कर रहा है दिन से दिन बाते करता है और रात को रात ग्यान सिखाती है न तो कोई बोली है और न कोई भाषा जहां उनका शब्द सुनाई नहीं देता है उनका सुर सारे पूत्वी पर गुंज गया है और उनके वचन जगत की छोर तक पहुँच गये है उनमें से उसने सुरे के लिए एक मंडब खड़ा किया है जो दुल्धे के समान अपने महल से निकलता है वह शूरबीर की नाई अपनी दवड़ दवड़ाने को हरशित होता है वह आकाश की एक छोर से निकलता है और वह उसकी दूसरी छोर तक चक्कर मारता है और उसकी गर्मी सबको पहुचाती है यहवा की व्यवस्ता खरी है वह प्रान को बहला कर देती है यहवा के नियम विश्वास योग्य है वह साधरन लोगों को बुद्धिमान बना देते यहोवा के उपदेश सिध्ध है वह रधै को आनंदित कर देते हैं. यहोवा के आग्या निर्मल है वह आखों में जूती ले आते हैं. यहोवा का भय पवित्र है, वह अनंतकाल तक स्थिर रहता है, यहोवा के नियम सत्य और पूरी रीती से धर्म में है, वे तो सोने से और बहुत कुंदन से भी बढ़कर मनोहर है, वे मधू से और टपकने वाले छत्ते से भी बढ़कर मधूर है, और उनी से तेरा दास चिताया जाता है। उनके पालन करने से बड़ा ही प्रतिफल मिलता है। अपनी भुल्चुक को कौन समझ सकता है। मेरे गुप्त पापों से तु मुझे पवित्र कर। तु अपने दास को धीटाई के पापों से भी बचाए रख। वह मुझ पर प्रभुदा करने न पाए। तब तो कर तु आप